Hello guys, मैं हूं Ariyan. गाइस, आज के इस वीडियो में हम आपको Bank Of Baroda के Recurring Deposit के बारे में यानी आरडी के बारे में कंप्लीट जानकारी देंगे। जैसे कि अगर आप Bank Of Baroda में अगर Recurring Deposit करते हैं तब new interest rate के अनुसार आपके Recurring Deposit के ऊपर कितना interest rate आपको दिया जाएगा, Recurring Deposit का बेसिक Features और Benefits का रहेगा, सीनियर सिटीजन्स के लिए एक्स्ट्रा का बेनिफिट दिया जाएगा और साथ ही साथ एक example के तौर पे भी बताएंगे कि अगर आप Bank Of Baroda में अगर हर महीना तीन हज़ार करके Recurring Deposit करते हैं तब कितना maturity amount आपको दिया जाएगा। इस सभी बातें आपको डिटेल्स में बताएंगे, लेकिन इससे पहले अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो काइंडली चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक ज़रूर देखें। तो गाइस, किसी भी bank में आरडी करने से पहले आपको उस आरडी के बेसिक Features और Benefits के बारे में जानकारी रखना ज़रूरी होता है ताकि इन फ्यूचर आपके लिए कोई भी दिक्कत ना आए। तो चलिए पहले जान लेते हैं Bank Of Baroda के Recurring Deposit के बेसिक Features और Benefits के बारे में। तो जैसे कि आप यहाँ पे स्क्रीन पे देख सकते हैं कि अगर मिनिमम आरडी अमाउंट की बात की जाए तब हर महीने में मिनिमम केवल पचास रुपया से आप Recurring Deposit कर सकते हैं और यहाँ पे मैक्सिमम लिमिट नहीं दिया गया है, यानी हर महीने में मैक्सिमम जितना भी अमाउंट आप चाहे आप Recurring Deposit कर सकते हैं। अगर आरडी ड्यूरेशन की बात की जाए तब मिनिमम छः महीने से मैक्सिमम दस साल के बीच में आप आरडी कर सकते हैं। अगर नॉमिनेशन फैसिलिटी की बात की जाए तब वो भी फैसिलिटी दिया गया है, यानी अगर आप चाहे तो आपका आरडी के लिए आप किसी को नॉमिनी भी रख सकते हैं। अगर टीडीएस चार्जेस की बात की जाए तो अगर आप जनरल सिटीजन है, यानी अगर आपका उम्र अगर साठ साल से कम है और किसी साल का आपका आरडी के ऊपर टोटल इंटरेस्ट अगर चालीस हज़ार से ज़्यादा होता है तब टेन परसेंट टीडीएस कट जाएगा। और अगर आप सीनियर सिटीजन है, यानी अगर आपको उम्र अगर साठ साल या फिर अगर साठ साल से अधिक है और किसी साल का आपका आरडी के ऊपर टोटल इंटरेस्ट अगर पचास हज़ार से ज़्यादा होता है तब टेन परसेंट टीडीएस कट जाएगा। लेकिन मैं आपको यही सजेस्ट करना चाहूँगा कि अगर आप जनरल सिटीजन है तब फिफ्टीन जी फॉर्म और अगर आप सीनियर सिटीजन है तब फिफ्टीन एच फॉर्म ज़रूर सबमिट करें, क्योंकि अगर आप फॉर्म सबमिट करते हैं तब टीडीएस नहीं काटा जाएगा। अगर प्रीमैच्योर विड्रॉल की बात की जाए तब वो भी फैसिलिटी यहाँ पे दिया गया है, यानी आरडी करने के बाद अचानक अगर आपके पैसे की ज़रूरत होता है तो अगर आप चाहे तो आपका आरडी का अमाउंट मैच्योर होने से पहले ही आप bank से उठा पाओगे। लेकिन आपको यहाँ पे जानकारी रखना है कि इनकेस अगर आप प्रीमैच्योर विड्रॉल करते हैं तब मैक्सिमम वन परसेंट तक पेनल्टी चार्जेस लगेगा। तो गाइस, जैसा थे इस bank का बेसिक आरडी Features और Benefits जो आपके लिए जानना ज़रूरी था। तो चलिए आप जान लेते हैं कि अगर आप Bank Of Baroda में अगर Recurring Deposit करते हैं तब new interest rate के अनुसार आपके Recurring Deposit के ऊपर कितना interest rate आपको दिया जाएगा। लेकिन interest rate बताने से पहले एक बात मैं आपको पहले ही बता दूं कि अगर आप सीनियर सिटीजन है, यानी अगर आपको उम्र अगर साठ साल या फिर अगर साठ साल से ज़्यादा है तब इस bank में Recurring Deposit करने पर अप टू वन परसेंट तक आपको एडिशनल इंटरेस्ट दिया जाएगा।
जैसे कि अगर आप सीनियर सिटीजन हैं और अगर आप छः महीने से तीन साल के बीच में अगर Recurring Deposit करते हैं तब आपका जो interest rate रहेगा वो नॉर्मल interest rate से 0.50% आपको एडिशनल इंटरेस्ट दिया जाएगा। और अगर आप सीनियर सिटीजन हैं और अगर आप तीन साल से भी ज़्यादा टाइम से पाँच साल के बीच में अगर Recurring Deposit करते हैं तब आपका जो interest rate रहेगा वो नॉर्मल interest rate से 0.65% आपको एडिशनल इंटरेस्ट दिया जाएगा। और अगर आप पाँच साल से भी ज़्यादा टाइम के लिए अगर आरडी करते हैं, यानी अगर आप पाँच साल से ज़्यादा टाइम से दस साल के बीच में किसी भी टाइम के लिए अगर Recurring Deposit करते हैं तब आपका जो interest rate रहेगा वो नॉर्मल interest rate से वन परसेंट आपको एडिशनल इंटरेस्ट दिया जाएगा। तो सीनियर सिटीजन्स के लिए बहुत ही अच्छा बेनिफिट यहाँ पे दिया गया है। तो जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं कि अगर स्टार्टिंग interest rate की बात की जाए तो अगर आप छः महीना या फिर अगर सात महीने के लिए अगर आरडी करते हैं तब जनरल सिटीजन्स के लिए interest rate रहेगा 5.75% और सीनियर सिटीजन्स के लिए interest rate रहेगा 6.25%। अगर आप एक साल से दो साल के बीच में अगर आरडी करते हैं तब जनरल सिटीजन्स के लिए interest rate रहेगा 6.85% और सीनियर सिटीजन्स के लिए interest rate रहेगा 7.35%। अगर आप दो साल से ज़्यादा टाइम से तीन साल के बीच में आरडी करते हैं तब जनरल सिटीजन्स के लिए interest rate रहेगा 7.25% और सीनियर सिटीजन्स के लिए interest rate रहेगा 7.75%। अगर आप तीन साल से ज़्यादा टाइम से पाँच साल के बीच में आरडी करते हैं तब जनरल सिटीजन्स के लिए interest rate रहेगा 6.50% और सीनियर सिटीजन्स के लिए interest rate रहेगा 7.15%। और अगर आप पाँच साल से भी ज़्यादा टाइम से दस साल के बीच में आरडी करते हैं तब जनरल सिटीजन्स के लिए interest rate रहेगा 6.50% और सीनियर सिटीजन्स के लिए वन परसेंट एडिशनल इंटरेस्ट दिया जाएगा, यानी सीनियर सिटीजन्स के लिए interest rate रहेगा 7.50%। तो गाइस चलिए अब एक एग्जांपल के तौर पर जान लेते हैं कि अगर आप Bank Of Baroda में अगर हर महीना तीन हज़ार करके आरडी अगर एक साल, पाँच साल या फिर मैक्सिमम टाइम यानी दस साल के लिए करते हैं तब तीनों अलग सिचुएशन में जनरल सिटीजन या फिर सीनियर सिटीजन्स के लिए कितना maturity amount आपको दिया जाएगा। तो अगर आप अगर जनरल सिटीजन्स के लिए अगर हर महीना तीन हज़ार करके आरडी अगर एक साल के लिए करते हैं तब आपके लिए interest rate रहेगा 6.85% और आपका maturity amount बनेगा सैंतीस हज़ार तीन सौ पचास रुपया का। अगर आप सीनियर सिटीजन्स के लिए हर महीना तीन हज़ार करके आरडी अगर एक साल के लिए करते हैं तब आपके लिए interest rate रहेगा 7.35% और आपका maturity amount बनेगा सैंतीस हज़ार चार सौ साठ रुपया का। अगर आप जनरल सिटीजन्स के लिए हर महीना तीन हज़ार करके आरडी अगर पाँच साल के लिए करते हैं तब आपके लिए interest rate रहेगा 6.50% और आपका maturity amount बनेगा दो लाख बारह हज़ार नौ सौ सत्तर रुपया का। अगर आप सीनियर सिटीजन्स के लिए हर महीना तीन हज़ार करके आरडी अगर पाँच साल के लिए करते हैं तब आपके लिए interest rate रहेगा 7.15% और पाँच साल बाद आपका maturity amount बनेगा दो लाख सोलह हज़ार छः सौ पचास रुपया का। अगर आप जनरल सिटीजन्स के लिए हर महीना तीन हज़ार करके आरडी अगर दस साल के लिए करते हैं तब आपके लिए interest rate रहेगा 6.50% और आपका maturity amount बनेगा पाँच लाख छः हज़ार नौ सौ साठ रुपया का। और अगर आप सीनियर सिटीजन्स के लिए अगर हर महीना तीन हज़ार करके आरडी अगर दस साल के लिए करते हैं तब आपके लिए interest rate रहेगा 7.50% और दस साल बाद आपका maturity amount बनेगा पाँच लाख पैंतीस हज़ार सात सौ तीस रुपया का।
तो दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही। उम्मीद करते हैं वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा। अगर फिर भी कोई डाउट रहे तो कमेंट करके ज़रूर बताएं, मैं आपका कमेंट का रिप्लाई ज़रूर करूंगा। और अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करें और इस तरह के वीडियो देखने के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। Thank you.